हेलो फ्रेंड्स मैजिक हैंडवर्ट में आपका स्वागत है आज हम कुरूश्या और उन की मदद से दर्वाजी को सजाने के लिए सुन्दर सा तुरन बनाएंगे इसे बनाने में टाइम भी कम लगता है और यह देखने में बहुत ही जादा सुन्दर लगता है और इस तोरन में कितना ओन लगा ओन किस कंपनी का है कुरूश्या का साइज सब कुछ मैंने रिस्केप्शन बॉक्स में लिख दिया है तो आप बनाने से पहले एक पर देख प्रेट से लिखने अधितन जो है और आपको प्रेट ना वी देख से कोई हैं तो प्रेट तो देख सकते हैं तो चली आपको मेरा डिजायं पसंद अनुल है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब किजिए और बेल बॉटन को प्रेस किजें ताकि आंस आप सबसेधी ह्यो के तो प्लीज इसे धेर सारा लाइक, कॉमेंट और शेयर केजिए ताकि मैं इसी तरीके से आपके साथ ने ने डिजाइन शेयर कर सकूँ तोरण में मैंने पीले रंका गुलाब फूल 11 लगाया है, गुलाबी रंका गुलाब फूल 16 और पत्ता करीब 35 लगाया है, तो पहले हम गुलाब का फूल तयार करेंगे सबसे पहले हमें टोटल 16 चैन तयार करना है यह हमारा एक हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा और यह हमारा 16 चैन तयार हो गया, इसके बाद हमें सिंगल कुरूश्या तयार करना है तो सभी चैन में हमें इस तरीके से सिंगल कुरूश्या बनाते जाना है कुरूश को हम चैन में डालेंगे और उनको अंदर के दरख निकालते वे टू का बन कर देंगे तो यह हमारा single crochet हो जाएगा तो इसी तरीके से हमें last chain तक बनाना है मैं आपको पुरा बना करके दिखाती हूँ यह हमारा last chain तक त्यार हो गया इसके बाद हमें यहां पर five chain बनाना है यह हमारा one two त्री फोर और यह फाइव डिजाइन को हम पलट देंगे इसके बाद एक चैन को छोड़कर दूसरे वाले चैन में हमें वन सिंगल कुष्या तैयार करना है तो यहां पर हम कुरुज को डालेंगे और उन को बाहर करके इसे हम टू का वन कर देंगे तो यह हमारा सिंगल कुष् इसके बाद हम फिर से फाइव चैन लगाएंगे यह हमारा वन, टू, त्री, फोर और यह फाइव इसके बाद फिर से हम एक चैन को छोड़कर दूसरे वाले चैन में वन सिंगल कुष्या तैयार करेंगे बस इसी तरीके से हमें लाश्ट चैन तक तैयार करना है, मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ यह हमारा लाश्ट चैन तक तैयार हो गया गुलाब फुल में टोटल साथ पंकुडी है, तो चैन भी हमारा इस तरीके से साथ होना चाहिए अब हम इसके बीच में डिजाइन बनाएंगे सबसे पहले हम वन सिंगल कुष्या तैयार करेंगे क्रुष को हम चैन के अंदर डालेंगे उनको बाहर निकालती ही हम टू का वन कर देंगे तो यह हमारा सिंगल कुष्या हो गया इसके बॉद्स हमें टोटल सेवन डबल कुष्या तैयार करना है यह हमारा वन डबल कुर्ष्या हो गिया टू थ्री फॉर फाइव शीक्स सेवन डबल कुर्ष्या इसी चैन के अंदर हम फिर से वन सिंगल कुर्ष्या तयार करेंगे जैसे कि हमने शुरू में बनाया था तो यह हमारा एक पंखुडी तयार हो गया इसी तरीके से हम सारे चैन के बीच में बनाते जाएंगे सिंगल कुर्ष्या फिर सेवन डबल कुर्ष्या फिर सिंगल कुर्ष्या मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हो यह हमारा लाश्ट पंकड़ी भी तयार हो गया उन को हम थोड़ी सी दूरी पर कहची की मदद से इस तरीके से कट कर लेंगे और फिर इसे हम लॉक कर देंगे उन को हमें इतना छोड़ना है ताकि हम इसी उन की मदद से फूल को अच्छे से बांच सके फ्रेंड्स पस इसी तरीके से हमें फूल तयार करना है अब हम पत्ता बनाएंगे और इसके बाद हम दोनों को जोड़ेंगे पत्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम छे चैन तयार करेंगे यह हमारा एक हो गया दो तीन चार पांच और यह छे पहले वाले चैन में हम कुरुस को डालेंगे और उन को बाहर की तरफ इस तरीके से हम निकाल लेंगे यह हमारा छोटा सा रिंग तयार होगे इसी में हमें डिजैन बनाना है अब हम यहाँ पर दो चैन बनाएंगे यह हमारा एक और यह दो रिंग के अंदर हमें टोटल सेवन डबल कुरुषिया तयार करना है डबल कुरुषिया हमें छोटा से बढ़ा करते हुए बनाना है तो हम हर एक डबल कुरुषिया बनाते समय फंदा को थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाते जाएंगे इस तरीके से यह हमारा थ्री डबल कुर्शिय हो गया फिर से हम फंदा को थोड़ा बड़ा करेंगे और यह फोर डबल कुर्शिय है फाइव इसके बाद हमें थ्री चैन बनाना है एक दो और यह तीन पहले वाले चैन में हम कुर्श को डालेंगे और उनको बाहर की तरफ करते हुए इसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे और इसके बाद हमें फिर से चैन के अंदर सेवन टाइंपस डबल कुर्शिया बनाना है इस समय हमें डबल कुर्शिया बड़ा से छोटा करते हुए बनाना है तो फंदा को हम धीरे धीरे करके छोटा करते जाएंगे यह हमारा पहला डबल कुर्शिय है दूसरा तीसरा चौथा पाच्वा चट्टा और यह लाष्ट हमारा साथवा डबल कुर्शिय है इसके बाद हम टू चैनल लगा देंगे जैसे हमने पहले बनाया था इसी तरीके से ये हमारा one और ये two और इसके बाद ring की अंदर हम cruise को डाल कर उनको निकाल कर इसी हम इस तरीके से lock कर देंगे ये हमारा पत्ता जो है तयार हो गया दूसरे तरह भी इसी तरीके से हमें पत्ता तयार करना है तो पहले हम five chain तयार करेंगे यह हमारा 5 चैन हो गया इसके बाद हम 6 चैन बनाएंगे दूसरा पत्ता के लिए यह हमारा 6 चैन हो गया डिजाइन को हम पलट देंगे और पहले वाले चैन में हम कुरुस को डालेंगे और उन को अंदर की तरफ लेते हुए बाहर करेंगे और इसे हम लॉक कर देंगे यह हमारा चोटा सा रिंग बन गया अब इसी के अंदर हमें डिजाइन बनाना है जैसे कि हमने पहले वाला पत्ता बनाया था तो अभी हमें दो चैन बनाना है और फिर से रिंग के अंदर सेवन टाइम्स डबल कुर्शिया तयार करना है बनाना है बनाना है हमारा पत्ता जो है तयार हो गया इसे हम यहाँ पर लॉक कर देंगे और उन को हम थोड़ी सी दूरी पर छोड़कर कैंची की मदद से कट कर लेंगे बस इसी तरीके से हमें पत्ता बनाना है तोरन में मैंने टोटल 35 पत्ता तयार किया है बस जाह कर दोगिए बस्ता है सबसे पहले हम गुलाब फूल को जोड़ेंगे हमने चो उन छोड़ा था वहां पर सुई को डालेंगे और फिर किनारे से इस तरीके से हम रोल करते हुए फूल को बराबर कर लेंगे फिर हम सुई को इस तरीके से चारो तरब से डालते हुए इसे हम अच्छे से बांध लेंगे फूल हमारा तयार हो गया इसे अब हम पत्ते के साथ जोड़ेंगे अब बांध, झाल झालते हुए और फिर और फिर हमारा तरीके से लेंगे फूल और पत्ता चुए एक साथ अच्छे से जुड़ गया बस इसी तरीके से हमें बनाते चाना है अब हम तोरन की पट्ती त्यार करेंगे इसके लिए हमें टोटल तेरा चैन त्यार करना है यह हमारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा और यह तेरा इसके बाद हम तीन चैन को छोड़कर चौथे वाले चैन से हमें डबल कुर्षिया बनाना सुरू करना है तो चौथे वाले चैन में हम डबल कुर्षिया बनाएंगे यह हमारा डबल कुर्शिया हो गया इसी तरीके से हमें लाष्ट चैन तक डबल कुर्शिया बनाना है मैं आपको पूरा लाष्ट तक डबल कुर्शिया बना करके दिखाती हूँ यह हमारा लाष्ट चैन तक तयार हो गया इसके बाद यहां पर हमें थ्री चैन बनाना है फिर हम डिजाइन को पलट देंगे और पहले वाले चैन में हमने थ्री चैन बनाया था तो इसके बाद वाले चैन से हमें स्टार्ट करना है तो यहां पर फिर से डबल कुर्श्या बनाएंगे और इसी तरीके से हम लास्ट चैन तक बनाते चाहेंगे हमने जो थ्री चैन बनाया था उसके उपर वाली चैन में भी हमें वन डबल कुर्श्या तयार करना है और फिर से हम थ्री चैन लगा देंगे डिजाइन को हम पलट देंगे और जैसे हमने पहले बनाया था वैसे ही हम डबल कुर्श्या लास्ट चैन बनाते चाहेंगे पस इसी तरीके से हमें दोनों तरफ से बनाते हुए जाना है जितना लंबा आपको पट्टी रखना है मैंने तोरन की पट्टी 30 इंच रखा है मैं आपको पूरा पट्टी बना करके दिखाती हूँ तरीका हमारा एक ही रहेगा हमारा तोरन की पट्टी जो है तयार हो गया उनको हमें कट नहीं करना है किनारे वाला जालर बनानी के बाद हम उनको कट करेंगे फ्रेंड्स मैंने तोरन के नीचे छोटा और बड़ा सा इसका जालर मिलाकर टोटा सत्रा बनाया है जालर जो है आप अपने पसंद के हिसाब से छोटा बड़ा लगा सकते हैं और दो जालर के बीच में कितना दूरी रखना है वो भी आप अपने पसंद के हिसाब से कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा जालर लगाना है तो आप लगा सकते हैं, तो चलिए पहले हम जालर बनाना शुरू करते हैं, पट्टी को हम पहले इस तरीके से बराबर कर लेंगे, इसके बाद बीचो बीच हम यहाँ पर पीन करेंगे, कुरूस को हम किनारे वाले चैन में डालेंगे और उन को अंदर की तरफ लेते हुए, यहाँ पर हम वन चैन लगा देंगे, यह हमारा वन चैन हो गया, इसी चैन से हमें डिजैन बनाना शुरू करना है, उन को हम इस तरीके से थोड़ा बढ़ा करेंगे, और फिर ह डालेंगे और फिर से हम फंदा लेते हुए, चैन के अंदर से निकालते हुए बाहर करेंगे, तो इस तरीके से हमें टोटल फोर टाइम्स करना है, यह हमारा वन टाइम्स हो गया, टू, थ्री, और यह फोर, फोर टाइम्स हो गया, इसके बाद हम कुरूस में फंदा लेंग और सबी को हम एक साथ इस तरीके से लॉक करके यहां पर हम वन चैन लगा देंगे यह हमारा एक पंखुडी टैयार हो गया बस इसी तरीके से हमें बनाना है फिर से हम उनको बढ़ा करेंगे और पंदा लेके चैन के अंदर डालेंगे निकालेंगे फोर टाइम्स यह हमारा वन टैम्स हो गया टू थ्री और यह फोर फिर हम कुरूस में फंदा लेंगे और सभी को एक साथ लॉक करके यहाँ पर हम वन चैन लगा देंगे बस इसी तरीके से हमें जालर बनाते जाना है जितना हमें लंबा रखना है मैंने पैक सबसे किनारे वाले जालर में टोटल 26 पंकुडी तयार किया है यह हमारा किनारे का जालर तयार हो गया उन को हम थोड़ी से दूरी पर कैंची की मदद से कर्ट कर लेंगे और फिर इसे हम यहाँ पर लॉक कर देंगे इसी उन में हमें गुलाब के फूल को जोड़ना है बस इसी तरीके से हमें जालर तयार करते जाना है पहले हम दोनों किनारे का बना लेंगे और बीच का बना लेंगे तो फिर हमें असानी होता है दो जालर के बीच में कितना दूरी रखना है मैं आपको एक और जालर बना करके दिखा देती हूँ हमारा जालर फूल पत्ता सब तयार हो गया सभी को हम एक साथ पहले सेट करके देख लेंगे कि कौन सा फूल और पत्ता कहां जाएगा उसके बाद हम सुई की मदद से सभी को जोड़ते जाएंगे पूरा सेट करने के बाद अगर आपको लगे की पत्ता और फूल कम लग रहा है या फिर जादा लग रहा है तो आप अपने पसंद के हिसाब से जादा या कम कर सकते हैं फूल और पत्ता कैसे जोड़ना है मैं आपको एक बना करके दिखा देती हूँ कि सुई में हम उनको डालेंगे और इस तरीके से हम जोड़ते जाएंगे कुई जाएंगे झाँए कुई बस इसी तरीके से हमें फूल और पत्ता जोड़ते चाना है झायवा हो जे ले खरमट से सम्भाओ के नेलियों से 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 सम्झाना है झाल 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 प्रेंट्स हमारा सुन्दर सा धेर सारा गुलाब की फूलो वाला तोरन तयार हो गया आप भी यह डिजाइन एक बार जुरू बनाएं और आपको यह डिजाइन कैसा लगा मुझे कॉमें लिखिये मिलते हैं फिर एक ने डिजाइन के साथ थैंक यू झाल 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 झाल